तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? और Right To Know के एक और नए वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने जाएंगे एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। वैसे तो esi और ईपीएफ दोनों ही कुछ ना कुछ अपडेट लेके आ रहे होते हैं, लेकिन आज का जो अपडेट है वो एम्प्लॉयर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए अभी हम फिलहाल जाएंगे ESIC के पोर्टल पर और लॉगिन करेंगे एम्प्लॉयर के पोर्टल पर, जहां पर एम्प्लॉयर को भी, अ, जो है इस जो अपडेट है उसे अवेयर होना चाहिए। और एज सुन एज पॉसिबल जो, अ, रूल जो दिया गया है कि ESIC को अब नंबर जो है अब UAN के साथ हमें लिंक करना इम्पोर्टेंट कहीं ना कहीं कर दिया गया है। तो चलिए, अ, इस बारे में ही इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और, अ, फिलहाल लॉगिन करते हैं एम्प्लॉयर के पोर्टल पर। पोर्टल पर हम सबसे पहले यहाँ पर ना यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा डालेंगे और लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही हमारा यहाँ पर मेन पेज जो ओपन होएगा ESIC का, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पेज के मिड में यहाँ पर employee UAN seeding का एक नया ऑप्शन देखने को मिला है। और इस, अ, जो ऑप्शंस के बारे में ही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए अभी, अ, एम्प्लॉय UAN जो सीडिंग का ऑप्शन है उस पर क्लिक करते हैं और जानते हैं कि इसमें हमें, अ, क्या-क्या, अ, जो है करना है। तो चलिए, जैसे ही आप यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक अनदर पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि UAN seeding of insured person जो है वो कितने हैं। यहाँ पर इंश्योर्ड पर्सन का जो है काउंट दिया गया है। Total number of registered employee वो है 69 and number of IP with UAN seeding तो वो अभी जीरो है। अभी कोई भी UAN number को यहाँ पर इंश्योरेंस जो ESIC है उसके साथ लिंक नहीं किया गया है। और number of IP with UAN not seeded यानी 69 सेम जो रजिस्टर्ड है और जो अभी not seeded है उनका आप यहाँ पर काउंट देख सकते हैं। उसके नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा individual UAN seeding of insured person. अगर आप इंडिविजुअली अगर, अ, एम्प्लॉय को अगर यहाँ पर रजिस्टर करना चाहते हैं तो उसका ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, जहाँ पर आपको इंश्योरेंस नंबर डालना है। उसके बाद जेंडर हमें यहाँ पर फिलअप करना है और UAN number डाल के हमें इसे सबमिट करना है। उसके नीचे हमें यहाँ पर seeding of UAN in bulk, तो हमें बल्क में अगर आप UAN number को सीडिंग करना है तो उसका भी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। जो यहाँ पर एक्सेल जो हमें यहाँ पर फाइल जो है वो डाउनलोड करनी है और डाउनलोड करके आप जो है बल्क में, अ, जो है जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं और मैक्सिमम जो है 500 है और उससे कम है तो आप इजीली आप यहाँ पर उनको एक साथ बल्क में अपलोड कर सकते हैं। तो आप जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक्सेल जो फाइल है वो डाउनलोड की है, जहाँ पर ऑलरेडी जितने भी एम्प्लॉय हैं उनका इंश्योरेंस नंबर आ रहा है, उनका name, date of birth, gender, और यहाँ पर आपको ओनली उनका UAN number हमें फिलअप करना है और सारे एम्प्लॉय का UAN number fill up करके आपने इसे, हाँ, जो एक्सेल फाइल को आप अपलोड करके, अ, बल्क जो एम्प्लॉय का है वो रजिस्ट्रेशन एक साथ कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ, अ, नोट भी दिए गए हैं। अब आप, अ, ग्रीन में आप यहाँ पर देखेंगे कि after downloading the Excel file please save it into different location with format of XLS, यानी कि आप इसे एक्सएलएस में आप डाउनलोड कर सकते हैं। और सेकंड ऑप्शन आप, आप देखेंगे कि please do not change edit the insurance number, name, date of birth and gender. जो है आपको इंश्योरेंस नंबर का नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर आपको चेंज नहीं करनी है, अगर ये कहीं ना कहीं मिसमैच आपका नहीं होना चाहिए। और it shall be the responsibility of employer to provide the correct universal account number. ये एम्प्लॉयर की कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसे करेक्ट UAN नंबर देना है और आपका जो 12 नंबर का जो UAN नंबर है वो आपका एक्टिवेट होना चाहिए ऑन EPFO के डेटाबेस में। और फिफ्थ पॉइंट आप यहाँ पर देखेंगे कि जहाँ और जो UAN नंबर है वो इशूड होना चाहिए EPFO के थ्रू। तो कुछ इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पर दिए गए हैं कि आपने अपने UAN को अगर इंश्योरेंस IP नंबर जो है ESIC का उसके साथ लिंक करना है तो आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट नोट ध्यान में रखने चाहिए। तो चलिए अभी हम यहाँ पर इंडिविजुअल UAN seeding करते हैं, जहाँ पर हम पर्टिकुलर इंश्योरेंस नंबर डालेंगे। आप जैसे ही डालेंगे यहाँ पर उसका नेम और डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा और उसका जेंडर ऑलरेडी यहाँ पर आ रहा है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर उसका करेक्ट UAN नंबर हमें यहाँ पर फिलअप करना है। UAN नंबर जो है 12 डिजिट का होता है, वो आपने यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद आपने यहाँ पर इसको सबमिट करना है। तो ध्यान रखिएगा UAN नंबर आपने बिल्कुल करेक्ट भरना है, क्योंकि एक बार सीडिंग होने के बाद आप इसे चेंजेस करना थोड़ा सा आपके लिए टिपिकल रहेगा। तो अभी हम इसे फिलहाल फिलहाल करते हैं सबमिट। और सबमिट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक जो है ग्रीन में जो है यहाँ पर इंसर्टेड सक्सेसफुली एक मैसेज ड्रॉप होएगा। और ऊपर आप जब यहाँ पर जाएंगे IP काउंट में तो आपको total number of registered IP में आप जो पहले 69 था वो आपको उतना ही दिखाई देगा, लेकिन number of IP with UAN seeding यानी कि UAN के साथ कितने सीडिंग हो चुके हैं वो आपको यहाँ पर एक दिखाई देगा, क्योंकि मैं अभी एक अभी ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो इसी तरीके से आपने अगर इंडिविजुअल आप करना चाहते हैं तो आप इंडिविजुअली कर सकते हैं, और अगर आप बल्क में अपलोड करना चाहते हो आप बल्क में भी कर सकते हैं। तो मैंने आपको दोनों ऑप्शंस बता दिए हैं, तो आप भी इसे एज सुन एज पॉसिबल कीजिएगा। और ख़ासकर कि ये अच्छा अपडेट है एम्प्लॉयर के लिए कि उन्हें अपने इंश्योरेंस नंबर के साथ UAN के साथ जो एम्प्लॉय का जो UAN नंबर है उसे लिंक करना होगा अब। तो कहीं ना कहीं इसके कहीं ना कहीं कुछ बेनिफिट देखने को आगे मिलेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लेकिन जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।